एक्सरसाइज 4.1 का हम लोग कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर थ्री मतलब क्वेश्चन नंबर टू का थर्ड वाला, ठीक है? अभी हमें सिचुएशन दी है और हमें QUADRATIC EQUATION बना के दिखानी है। अब यहाँ पे आपको बोला गया है क्वेश्चन में क्वेश्चन में आपको कहा गया है Rohan's mother is 26 year old older than him मतलब रोहन की जो माँ है, रोहन से 26 साल की बड़ी है। And the product of their age three year from now will be 360 और तीन साल का अगर देखा जाए, अगर गुना किया जाए उसके एज का, त्रिगुना, त्रिगुण मतलब तीन बार गुना करने का थ्राइस बोल सकते हो आप, तो तीन बार गुना करने का उसका 360 एज होता है, ठीक है। तो we would like to find Rohan person present age, मतलब कि अभी रोहन का प्रेजेंट एज क्या होगा, ये हमें क्या करना है, फाइंड आउट करना है। अब ये क्वेश्चन है और इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसलिए आपको ध्यान से सुनना। एक बार और अच्छे से हिंदी से मैं बता देती हूँ। रोहन की माँ उससे 26 वर्ष बड़ी है, ठीक है। उनकी एज कितनी है ईयर में, आ, का मतलब प्रोडक्ट मतलब होता है गुणफल, गुना निकालना। तो उनका अगर गुना किया जाए तो आज से तीन साल बाद वो 360 की हो जाएँगी। क्या होंगी? 360 साल की वो हो जाएँगी अगर तीन साल बाद की बात किया जाए तो। तो हम लोग को रोहन की प्रेजेंट एज फाइंड आउट करनी है कि रोहन की प्रेजेंट एज क्या है। तो let the present age, Rohan का हम क्या समझते हैं, एक्स समझते हैं। तो प्रेजेंट एज हम रोहन की ये समझते हैं कि वो एक्स है, ठीक है। रोहन की एज हम क्या समझ लेते हैं कि रोहन की एज है एक्स, तो एक्स है। हेंस हिज मदर एज, और उसकी माँ की एज क्या समझेंगे हम, तो रोहन की अगर एक्स है तो उसकी माँ उससे <coughs> 26 साल बड़ी है ना, इसलिए प्लस ट्वेंटी सिक्स कर दिया, ठीक है। तो एक्स प्लस ट्वेंटी सिक्स हो गया। आफ्टर थ्री ईयर अगो, तीन साल पहले अगर देखा जाए, तीन साल बाद, ठीक है, आफ्टर थ्री ईयर अगो मतलब तीन साल बाद उसकी माँ कितने साल की होगी, तो रोहन की एज कितनी है, एक्स प्लस थ्री, क्योंकि रोहन से तीन साल बाद की बात की जा रही है। रोहन से, रोहन मतलब एक्स, रोहन की एज मतलब एक्स प्लस तीन साल बाद, ठीक है, बड़ी है इसलिए तीन साल बाद, तो एक्स प्लस थ्री किया मैंने, ठीक है। And Rohan mother age, Rohan की माँ का age x plus twenty six, twenty six बड़ी है और प्लस तीन साल और बड़ी है, तो x plus twenty six plus three कितना हो गया, ट्वेंटी नाइन हो गया। The product of their age of after three year, अब प्रोडक्ट मतलब गुणाकार करना, मतलब उसके तीन साल बाद, है ना। तिगुना अगर देखा जाए, जैसे कि तिगुना मतलब ऐसे ऐसे करते हैं ना, ट्रिपल, तो ऐसा आफ्टर थ्री ईयर एज 360, तो उनकी 360 एज है। कितनी है? 360। तो x प्लस थ्री हमारा ये हो गया, x प्लस थ्री, ठीक है, रोहन की age, and x plus twenty nine जो हमने अभी निकाली रोहन की मम्मी की एज है, और इज इक्वल टू 360। तो एक्स स्क्वायर, एक्स एक्स तो एक्स स्क्वायर हो गया, और एक्स ट्वेंटी नाइन तो twenty plus twenty nine x हो गया, ठीक है, और प्लस थ्री एक्स तो थ्री एक्स, और थ्री ट्वेंटी नाइन का कितना होगा एटी सेवन, और is equal to three sixty, ठीक है। अब एक्स स्क्वायर, ये एक्स स्क्वायर लिखा, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे थर्टी टू, यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे प्लस है, तो twenty nine x plus three x किया तो कितना हो गया थर्टी टू एक्स हो गया, और ये एट्टी सेवन, और ये जो थ्री सिक्सटी है इसे मैं यहाँ ले आती हूँ तो माइनस में हो जाएगा थ्री सिक्सटी, और यहाँ पे कुछ नहीं बचा मतलब कि जीरो। अब x square plus thirty two x और यहाँ पे थ्री सिक्सटी है, थ्री सिक्सटी में अगर एट्टी सेवन माइनस प्लस क्या होता है, माइनस होता है, और बड़ा नंबर क्या है थ्री सिक्सटी, तो थ्री सिक्सटी का साइन क्या है माइनस का, तो मैंने माइनस लिखा। अब थ्री सिक्सटी में एटी सेवन चला जाएगा तो कितना बचेगा टू सेवेंटी थ्री, ठीक है, और इज इक्वल टू जीरो। अब देख रहे हैं आप मेरा x का पावर टू है और कुछ इस तरीके से इक्वेशन बन रही है, मतलब कि ये मेरी QUADRATIC EQUATION है, ठीक है, मैंने QUADRATIC EQUATION बना ली है। तो this is a required QUADRATIC EQUATION. I hope कि आपको समझा रहेगा, नहीं समझा तो आप लोग कमेंट करिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को देखने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करके हमारा मनोबल बढ़ाइए।